हमारी सबसे पहली टीचर होती है। माँ का जो स्थान होता है वही हम भगवान का स्थान मानते हैं। वो हमें जीवन देती है। उनके ना रहने पे जो परिवार को दुख हुआ, और आज मैं उन के दुख में परिवार से मिलने और दुख बांटने आया था।
लेकिन मुख्यमंत्री जिस तरह से कौरव पांडव कर रहे हैं ज्ञानवापी को लेकर, उस पर क्या
देखिए मेरे पत्रकार साथियों, ये जो सवाल आप पूछ रहे हैं बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। भारत के जितने लोग हैं, महाभारत, रामायण और हमारे पूर्वजों ने या ऋषि मुनियों ने जो रास्ता दिखाया और समय समय पर जो दर्शन का है हमारा रास्ता, मैं समझता हूँ मुख्यमंत्री जी संविधान से बंधे हैं, संविधान से बंधे हैं वो, और मुख्यमंत्री जी को वो कोई बात नहीं कहनी चाहिए जो संविधान जिसकी शपथ ली है उन्होंने। शपथ के बाद अगर ऐसी बात करेंगे मुख्यमंत्री जी, और वो भी on the floor of house, कि कौरव कौन है पांडव कौन है, तो अभी तो यही नहीं तय हुआ है कि कौरव कौन है पांडव कौन है। अगर आप जानते हो तो मुझे बता दो कि कौरव कौन है पांडव कौन है। और हम लोगों ने महाभारत पढ़ी है, कौरवों की संख्या ज़्यादा थी, कौरवों की संख्या कितनी थी? BJP कहती वो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, तो अभी तो यही तय नहीं हुआ कि कौरव कौन है पांडव कौन है। नहीं, मेरी नज़र में कुछ नहीं है। अगर आपको दिखाई देता हो, आपकी समझ जो कहती हो वो मानिए, लेकिन हमने महाभारत में यही पढ़ा है कि जिसके पास सबसे ज़्यादा सेना थी, जो सबसे बड़ी ताकत में थी, और भगवान कृष्ण की जो अक्षौहिणी सेना थी वो भी उनके पास थी, लेकिन जीत उसी की होती है जिसके साथ भगवान होते हैं। तो सवाल कौरव और पांडवों का नहीं, अभी तो यही नहीं पता कि कौरव कौन है पांडव कौन है। क्या मुख्यमंत्री जी बता सकते हैं कि कौरव कौन है पांडव कौन है?
अखिलेश जी, जयंत चौधरी के बारे में क्या कहेंगे? उन्होंने अभी पोस्टर जारी किया।
मैं आपसे कहता हूं, मैं पत्रकार साथियों जिन्होंने मुझसे ये सवाल पूछा है, मैं उन्हीं से पूछना चाहता हूं कि बताओ कौरव कौन है पांडव कौन है।
अखिलेश जी, जयंत चौधरी के बारे में क्या कहेंगे?
अरे अरे अब आप सवाल से मत भागो।
आज उन्होंने पोस्टर जारी किया।
मैं अपने पत्रकार साथियों से कहना चाहता हूं, आपको बजट मिलता है, उससे कंट्रोल होते हैं आप, लेकिन भ्रष्टाचार उससे कंट्रोल नहीं होता है, करप्शन उससे कंट्रोल नहीं हो रहा है, लॉ एंड ऑर्डर उससे कंट्रोल नहीं हो रहा है। इसलिए आप भागो मत। मेरे पत्रकार साथियों, अगर आप ये बात कह रहे हो कि मुख्यमंत्री जी ने क्या on the floor of house कहा है, तो आप बताइए कि कौरव कौन है पांडव कौन है।
अखिलेश जी ठीक है, जयंत चौधरी के बारे में क्या कहेंगे? जयंत चौधरी ने अभी एक पोस्टर जारी किया, उन्होंने कहा है कि किसान न तो भ्रमित है और वो सशक्त और शक्तिशाली हैं।
अखिलेश जी, करोड़ों
आपको आप पे
देखिए
शिव भक्तों की आस्था का मसला है, करोड़ों शिव भक्तों की आस्था का मसला
टिप्पणी की है
देखिए
है, इसको लेकर समाजवादी पार्टी का
जयंत चौधरी वाला फिर बता दीजिए।
मुझे उस संबंध में कोई बात नहीं कहनी है, और अगर कहनी भी पड़ेगी मैं कह चुका हूं, और हम अपनी बातचीत कर लेंगे, उससे क्या रास्ता निकल सकता है उस दिशा में काम करेंगे।
क्या स्टैंड है?
मूड ऑफ नेशन में समाजवादी पार्टी को 7 सीटें मिलती यूपी में दिखाई पड़ रही हैं, कांग्रेस को 1।
अरे क्यों मूड ऑफ नेशन बोलते हो? ये बोलो मूड ऑफ कैश। अरे मूड ऑफ नेशन क्या होता है? मूड ऑफ कैश, जहां कैश, ये बात तो समझते होगे, जब जेब बजेगी तो वही बजाओगे।
कांग्रेस ने 20 सीटों का ऑफर दिया है, 20 सीटों पर लड़ने के लिए कहा दिया है,
राहुल गांधी ने कहा है, राहुल गांधी ने कहा है,
देखिए जीत ही, देखिए 20, 25, 30 कोई सीमा नहीं है, 50, हम तो कहते हैं 80।
कांग्रेस ने 20 सीटों को लेकर बोला है।
सवाल ये कि जीत का ये गठबंधन है, अगर मेरा कोई साथी जीत रहा है तो उसको मौका मिले, अगर आपका कोई साथी समीकरण के हिसाब से जीत रहा है तो आपको मौका मिले। इसमें कहीं कोई दुविधा नहीं है, जीत ही गठबंधन है। और उत्तर प्रदेश नहीं, देश की जनता भी यही चाहती है कि वही चुनाव मैदान में आए जनता के बीच में जो जीत सके। जब BJP समीकरण बना रही है, सोचिए समीकरण नहीं बनाती BJP.
कांग्रेस की ऑफर को क्या कहेंगे?
जो लोग क्योंकि
कांग्रेस 20 सीट मांग रही है, उस पर क्या कहेंगे? क्योंकि आपने 11 सीटें दिया।
जो लोग ये कहते हैं कि समीकरण नहीं, अभी मैंने सदन में देखा एक सदस्य जब, क्योंकि अयोध्या के एयरपोर्ट का जब नाम बदला जा रहा था तो किसी ने सवाल उठाया, तो BJP का ही सदस्य कहता है कि आप क्यों खुश नहीं हैं, आपको तो इसलिए खुश होना चाहिए जिनके नाम पर हो रहा वो पीडीए हैं। सोचिए आप, जबकि हमारी तरफ से कोई बात नहीं आई थी इस तरह की, लेकिन BJP के लोगों की तरफ से ये बात आई on the floor of house. तो क्या भारतीय जनता पार्टी हर चीज नहीं करती केवल वोट के लिए? आज महंगाई का जवाब है इनके पास, बेरोजगारी का है जवाब क्या? सोचो हमारा नौजवान इजराइल जा रहा है वार जोन में नौकरी करने, रोजगार करने। इस सरकार में नौकरी नहीं मिलेगी नौजवान को और ना सम्मान का रोजगार मिलेगा। ये BJP के लोगों ने हमारे पढ़े लिखे नौजवानों को डिलीवरी बॉय बना दिया। क्या ये हमारी अर्थव्यवस्था होगी?
राहुल गांधी कह रहे हैं
पीएम के खिलाफ गठबंधन का प्रत्याशी
राहुल गांधी की न्याय
कि मोदी जी ओबीसी नहीं है।
मैं आपसे क्या कह रहा हूं, कि सोचिए जो लोग कितने ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की बात कर रहे थे, उन्होंने क्या किया कि हमारे पढ़े लिखे नौजवानों को डिलीवरी बॉय की नौकरी दे दी।
यात्रा
ये रोजगार है, नौकरी नहीं मिल रही अब, और नौकरी मिलेगी तो उन्हें संविधान के तहत काम करना पड़ेगा। इसलिए हमें उम्मीद है आप लोग भी हमारी मदद करोगे।
राहुल गांधी कह रहे हैं कि मोदी जी ओबीसी
राहुल गांधी के न्याय यात्रा,
यात्रा उत्तर प्रदेश पहुंच रही है,
नहीं है।
राहुल गांधी की न्याय यात्रा यूपी पहुंच रही है, किस तरह?
यूपी पहुंच रही है, आपके कार्यकर्ता उसमें शामिल होंगे, आप तो शामिल होने की बात कर रहे हैं,
अरे जब पहुंचेगी तब आप भी आ जाना कैमरा लेकर के।
हम तो आएंगे सर, लेकिन आपके कार्यकर्ता तैयार नहीं है, आपके कार्यकर्ता तैयार नहीं हो रहे हैं, आपके पदाधिकारी तैयार नहीं हो रहे हैं।
अरे उसमें क्या है, आपको दिख जाएगा क्या हो रहा है।
कांग्रेस 20 सीटें मांग रही है, आपने 11 सीटें दी,
बात 20 की नहीं है, बात 20 की नहीं है। मैंने कहा जीत के आधार पर ही गठबंधन होगा।
पीएम के खिलाफ कोई गठबंधन का प्रत्याशी तय हुआ अभी?
ये लोकसभा तो है ना, और पिछली बार भी उतरा था प्रत्याशी। बहुत जल्दी हम लोग बातचीत करके प्रत्याशी उतार देंगे।
राहुल गांधी कह रहे हैं कि मोदी जी ओबीसी नहीं है, आप क्या कहेंगे? राहुल गांधी जी ने कहा मोदी जी ओबीसी।
देखिए, सर्टिफिकेट का इसलिए मैं उनकी बात पे बात नहीं कहना चाहता हूँ। कांग्रेस के नेता ने या उन्होंने क्या कहा है, मैं उस पर बात अपनी बात नहीं कहना चाहता हूँ। लेकिन जन्म से नहीं है बहुत से लोग पिछड़े, सर्टिफिकेट से हैं।
सर
जयंत चौधरी पे क्या कहेंगे? जयंत चौधरी
ना?
400 पार
जैन जी कह रहा है 5
नहीं, जैन, मैंने कहा ना कि बातचीत हो जाएगी।
BJP 400 पार की बात कर रही है, 400 पार की बात कर रही है BJP.
नहीं, सवाल 400 पार का नहीं है। सवाल यह है कि उन्होंने कहा BJP ने कि 30 सीटें हम गठबंधन को देंगे, तो सोचिए 38 दल का गठबंधन है, 38 दल का गठबंधन अगर है और 30 सीटें गठबंधन को मिल रही हैं, तो किसको कितनी मिली? जो 400 पार का नारा दे रहे हैं वो ये कह रहे हैं 370 हम जीतेंगे और 30 गठबंधन जीत के आएगा, तो इसका मतलब ये क्या है, गठबंधन को सीटें कितनी मिलने जा रही हैं 30 में?
जयंत चौधरी जी ने पोस्टर जारी किया, कहा है आप ही और डिम्पल जी की टिप्पणी के बाद।
देखिए, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आप भी अपने बजट के हिसाब से सवाल मत पूछो।
ज्ञानवापी को लेकर न्याय व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं सर।
ये जो बातचीत है वो होगी बातचीत। और
मंदिर मस्जिद को लेकर के जिस तरह से ज्ञानवापी मामला आया है, न्याय व्यवस्था पर सवाल
वजू खाने का दरवाजा रात में खोला गया।
हो गया है यार।
भाषण था मुख्यमंत्री जी का, जो भाषण था ज्ञानवापी को लेके, तो क्या कहेंगे?
क्या, देखिए, हम सब संविधान से बंधे हुए लोग हैं और संविधान हमें ये अधिकार देता है, क्योंकि सरकार है, सरकार चालबाजियां करती है और चतुराई से काम करती है। कभी क्या हम किसी के अधिकारों को छीन लेंगे क्या? अगर किसी न्यायालय पर कोई फैसला आए तो क्या हमारे अधिकार छीन लिए जाएंगे? संविधान हमें अधिकार देता है अपनी बात रखने का, और मुझे उम्मीद है कि न्यायालय आने वाले समय में न्याय करेगा।
न्यायालय पर सवाल उठाना क्या तक सही है?
मैंने न्यायालय पर सवाल नहीं उठाया,
आप नहीं, जो लोग उठा रहे हैं उनके लिए क्या कहेंगे?
लेकिन सवाल तो चतुराई का है ना सरकार का। क्या किसी को अगले कदम लेने पर भी रोका जाएगा?
अच्छा, जयंत चौधरी से आपकी बात चल रही है क्या अभी?
अगर वो किसी और न्यायालय के सामने अपनी बात रखना चाहेगा तो नहीं रखेगा।
अखिलेश जी, क्या आपको लगता है कि ज्ञानवापी के नाम पर मुसलमानों के साथ ज्यादती की जा रही है?
मैं आपसे कह रहा हूं कि जो लोग सत्ता में बैठे हैं वो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के संविधान के तहत नहीं काम कर रहे।
रात में जिस तरह से वजू खाने का दरवाजा खोला गया, कहाँ तक?
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी का जो संविधान है उसके तहत भारत के नागरिकों को, आम लोगों को हक अधिकार नहीं देना चाहते हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।